हज़ार नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती जारी हो, जिससे हम सभी को जल्द से जल्द बेसिक में नियुक्ति मिल सके।
आज सुबह से कई जगहों पर प्रदर्शन हुआ, कल भी आप लोगों ने विधानसभा घेरी।
हम लोगों ने पहले एस का कल घेराव किया, हम लोगों का कल विशाल महाधरना प्रदर्शन चला, ये लगातार 22 तारीख से चल रहा है। उसके बाद हम लोगों ने विधानसभा घेराव किया, जहां पुलिस द्वारा बर्बरता पूर्वक हमारे साथियों को मारा गया घसीट के लातों से। उसके बाद गिरफ्तारी करके हमको इको गार्डन छोड़ दिया गया। उसके बाद हम लोग अपना धरना अनवरत रख रहे हैं जब तक योगी जी हमको भर्ती नहीं दे देते हैं। हम लोग डीएलएड सत्रह बैच के साथी हैं और हमारा प्रशिक्षण पूर्ण हुए 2019 में तीन साल हो गया, अभी तक हम लोगों के लिए कोई नई भर्ती नहीं आई है। हम योगी सरकार से यही मांग करते हैं कि हम लोगों के लिए जल्द से जल्द प्राथमिक में नई शिक्षक भर्ती का ज्ञापन जारी करें।
तो अजय, साफ तौर से आप देख सकते हैं कि दो तरफ प्रदर्शन चल रहा है। इधर जो है प्राथमिक शिक्षक भर्ती।
एक लाख सैंतीस हजार शिक्षक बेसिक शिक्षा में हमें भर्ती करने हैं, लेकिन हमारे पास योग्य लोग ही नहीं है कि वे लोग आकर के इस कंपटीशन को फाइट कर सकें और योग्य शिक्षक के रूप में अपने को स्थापित कर सकें। एक।
सभी साथियों को विकास मिश्रा का नमस्कार। साथियों, शासन से बहुत बड़ी खबर निकल करके आ रही है आप सभी लोगों के लिए। बहुत ध्यान से सुने कि शासन स्तर पर बहुत तेज़ी से बाईस हज़ार सीटों को जोड़ने के लिए कार्य चल रहा है। शासन स्तर पर हर दृष्टिकोण से विचार किया गया है और आप लोगों को मैं आश्वस्त करा सकता हूं, अगर आप कहें तो मैं प्रूफ दिखा सकता हूं, रिकॉर्डिंग दिखा सकता हूं और व्हाट्सएप मैसेज वगैरह भी मैं दिखा सकता हूं कि शासन से बाईस हज़ार सीटों को जुड़ने के लिए पूरी तैयारियां हो चुकी हैं, कार्य चल रहा है, कार्य प्रगति पर है। लेकिन साथियों, आपको डटे रहना है। जब तक हमारा जियो जारी नहीं हो जाता है तब तक हमें वहां से नहीं हटना है। और साथियों, मैं बता दूं कि आज की तारीख में जब अन्य सारे मुद्दे लगभग समाप्त कर दिए गए हैं, ऐसी स्थिति में मात्र बाईस हज़ार सीटों को, को जुड़ने का मुद्दा ही है। मैं अपने ओबीसी भाइयों से कहूंगा कि अपनी ऊर्जा को, सकारात्मक ऊर्जा को सही दिशा में लगाएं। आठ से नौ हज़ार ओबीसी भाइयों का कल्याण होगा, सामान्य वर्ग के साथियों का भी खुद कल्याण होगा। गुणांक छोड़ करके अपना फोकस जो है धरने पर करें। सभी साथी लखनऊ पहुँचें और दो तीन दिन की तैयारी के साथ पहुँचे। मैं उम्मीद नहीं बल्कि पूर्ण विश्वास से कह रहा हूँ कि तीन चार दिन के अंदर अंदर ही हमारे बाईस हज़ार सीटों को जोड़ने पर निर्णय ले लिया जाएगा। सरकार का पूरा पूरा ध्यान इस समय है, हर अधिकारियों से है। जहां तक मेरी बात भाजपा प्रवक्ताओं से हुई, के श्री के सी जैन जी से हुई है, श्री राकेश त्रिपाठी जी से हुई है, अन्य नेताओं से भी मेरी बात हुई है, सभी लोगों से बात हुई है, तो सभी ने ये कहा है कि आपके बाईस हज़ार सीटों पर कार्य चल रहा है, मंथन चल रहा है, मामला सभी के संज्ञान में है। मुख्यमंत्री से लेकर के आला अधिकारी तक भी बाईस हज़ार सीटों को जोड़ने के लिए मन बना चुके हैं। बस ज़रूरत है तो आपको डटे रहने की। मैं सभी वर्ग के साथियों से अनुरोध करूंगा कि ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में लखनऊ पहुँचे, एस सी आर टी पहुँचे, शांतिपूर्वक तरीके से अपनी बात को रखें। आज हमारे साथियों ने विधानसभा के सामने गेट नंबर छः पर प्रदर्शन किया, वहाँ से हम लोग और आगे बढ़े। आगे बढ़ने के बाद में हम लोगों को पुलिस ने रोक लिया, लेकिन सबसे अच्छी बात है कि कोई किसी भी तरीके की कोई अभद्रता हम लोगों के साथ नहीं की गई। तो मैं अपने एमआरसी भाइयों से कहूँगा कि आप अपनी विचार को बदलें और बाईस हज़ार सीटों में भी आपको एमआरसी से ज़्यादा सीटें मिल जाएंगी। पूरी पक्की खबर मैं आपको बता रहा हूं। अगर किसी व्यक्ति को लगता है तो मैं आपको प्रूफ भी दे सकता हूं कि शासन में कैसी तैयारियां चल रही हैं बाईस हज़ार सीट जुड़ने के लिए। पूरी तैयारियां हो चुकी हैं, बस ज़रूरत है तो धैर्य की। कोई ऐसा कार्य न करे जिससे शिक्षक की गरिमा गरिमा जो है उस पर कोई असर पड़े। माननीय मुख्यमंत्री योगी जी पर आप भरोसा रखिएगा। माननीय मुख्यमंत्री योगी जी ने कहा है कि योग्यता का सम्मान होगा, तो निश्चित रूप से योग्यता का सम्मान होगा। माननीय सर्वोच्च न्यायालय के आदेश का पालन होगा। एक लाख सैंतीस हज़ार पद जो शिक्षा मित्रों के समायोजन रद्द होने से खाली हुए थे, उस उन सभी पदों को इस द्वितीय भर्ती तक पूरा कर लिया जाएगा। अड़सठ हज़ार पाँच सौ के जो पद शेष हैं उन पदों को बाईस हज़ार में जो के उन, उन भर्ती के जो बाईस हज़ार पद हैं अड़सठ हज़ार पाँच सौ के, उनको जोड़ने की शासन स्तर से पूरी तैयारियां हो चुकी हैं, पूरा व्यवस्था हो चुकी है, कार्य चल रहा है। किसी भी समय ये खुशखबरी मिल सकती है, लेकिन साथियों तब तक आपको डटे रहना है। दूसरी चीज़ मैं कहूँगा कि ऐसे हमारे वो साथी जो किन्हीं कारणों लखनऊ नहीं पहुंच सके हैं, तो लखनऊ में धरना दे रहे साथी हैं, अपने विवेक द्विवेदी जी हैं, वहाँ पे करुणा शंकर पांडे जी हैं, उनके अकाउंट में सौ दो सौ का जो भी अपनी स्वेच्छा से चाहें सहयोग कर सकते हैं। अपनी बहनें वहाँ पर रात दिन मेहनत कर रही हैं, उनके रोजी रोटी की व्यवस्था कर सकती हैं। किस तरीके से इस इस भीषण गर्मी में जहाँ पर खाने की व्यवस्था नहीं है, पीने की व्यवस्था नहीं है, किन मुसीबतों में वो लोग पंद्रह दिनों से लगातार धरना दे रहे हैं। शासन की ओर से अभी तक कोरा आश्वासन मिलता था, लेकिन अब पुख्ता आश्वासन मिल रहा है और निश्चित रूप से ये सब हफ्ता जो है आने वाला, ये जो चल रहा है, हम लोगों के लिए बड़ा सुखद होगा। और बाईस हज़ार की सीटें जुड़ जाने से बाईस हज़ार परिवारों में खुशियाँ आएंगी। तो सभी साथी यूनाइट रहें। सभी वर्ग के साथियों से विकास मिश्रा का हाथ जोड़ करके अनुरोध है कि ज़्यादा से ज़्यादा लखनऊ पहुँचें, एस सी पहुँचें, अपने लिए, अपने परिवार के लिए, अपने फ्यूचर के लिए, अपने आत्मसम्मान के लिए। बाईस हज़ार सीटें जुड़ना तय है। मैंने कहा ना, शासन के एक वरिष्ठ अधिकारी से मेरी बात हुई है और शासन को जो ज़रूरी डॉक्यूमेंट्स हैं वो मैंने भेज दिए हैं और इस पर बड़ा ही शीघ्र निर्णय लिया जाएगा। और माननीय मुख्यमंत्री जी को ही इस पर निर्णय लेना है तो मुख्यमंत्री जी किसी भी समय इस पर निर्णय ले सकते हैं। और बाईस हज़ार सीटें तो जुड़ना तय है भैया। मैं आप लोगों को बता रहा हूँ, मैं किसी एमआरसी का विरोधी नहीं हूँ, किसी अन्य वर्ग का विरोधी नहीं हूँ। जिस तरीके से एमआरसी वाले भाइयों को नौकरी की ज़रूरत है, हम लोगों को भी ज़रूरत है। तो सभी साथी मतभेद बुला करके एक मंच पर आएँ। जिस दिन भीड़ समझ लीजिएगा 2000 के ऊपर भी हो जाएगी, उसी दिन जियो जारी हो जाएगा। तो सभी साथी जो अब तक नहीं पहुंचे हैं लखनऊ पहुंचे और लखनऊ पहुंच करके हम लोगों का जो शांतिपूर्वक धरना चल रहा है उसको बल प्रदान करें, तन मन धन से लग जाइएगा। मंजिल बिल्कुल पास है, बिल्कुल शासन का पूर्ण आ, पूर्ण रूप से ध्यान बाईस हज़ार पर है। अन्य मुद्दे इस समय कोई नहीं है। हो सकता है किसी साथी को मेरी बात बुरी लगे, लेकिन जो सच है मैं वो आपको बता रहा हूँ। इसी साथ मैं अपनी बात को समाप्त करूंगा कि बाईस हज़ार का जुड़ना तय हो चुका है साथियों। शासन स्तर पर मंथन चल रहा है कि इस तरीके से जोड़ा जाए कि कोई प्रॉब्लम ना क्रिएट हो। माननीय योगी जी पर पूरा विश्वास रखिएगा, योगी जी हैं तो योग्यता है, सम्मान है और निश्चित रूप से बहुत जल्दी सीटें आप लोगों को जुड़ जाएंगी। और प्रयास रहा तो जुलाई में ही हो सकता है आपकी काउंसलिंग हो जाए। आपका साथी विकास मिश्रा, टीम लखीमपुर। बहुत बहुत धन्यवाद। इस वीडियो को सभी पचहत्तर जिलों के साथियों तक शेयर जरूर करें, जिससे कि हमारे वे साथी जिनको एक बार लगता है कि नहीं नहीं जुड़े, ये बाईस हज़ार सीटें नहीं जुड़ेंगी, मैं उनको विश्वास दिलाता हूं कि बाईस हज़ार सीट जुड़ के रहेंगी और शासन स्तर पर कार्य चल रहा है। हो सकता है एक दो दिन के अंदर ही अंदर ये जियो जारी हो जाए और ये खुशियां हम सबको मिल जाएं। तो सभी साथियों ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। आपका साथी विकास मिश्रा, हिम्मत मत हारिए। कहते हैं ना, लहरों से डरकर नौका पार नहीं होती, कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती है। वंदे मातरम, भारत माता की जय।
तो उनहत्तर हज़ार की भर्ती चल रही है। बीच में अभ्यर्थी ही कई बार न्यायालय गए, इस नाते इतना विलंब हुआ नहीं तो ये सरकार इस भर्ती को और जल्दी पूरा करना चाह रही थी। उसके पहले की अड़सठ हज़ार पाँच सौ की भर्ती है। जब अड़सठ हज़ार पाँच सौ की भर्ती हुई तो उसमें आवेदन करने के लिए केवल बीटीसी या डीएलएड के अभ्यर्थी ही पात्र थे। अड़सठ हज़ार पाँच सौ पदों के सापेक्ष केवल एक लाख के आसपास अभ्यर्थियों ने आवेदन किया। उस समय कट ऑफ अलग था, साठ और पैंसठ था, जिसके आधार पर तैंतालीस हज़ार कुछ अभ्यर्थी क्वालिफाई किए। जितने क्वालिफाई किए थे सबकी भर्ती हो गई। अब ये उनहत्तर हज़ार की जो भर्ती है, इसमें बी बीटीसी डीएलएड जो बाद में डीएलएड हो गया, इसके साथ ही साथ जो बीएड थे उनको भी एनसीटीई ने पात्र माना। उनहत्तर हज़ार पदों के सापेक्ष चार लाख तीस हज़ार लोगों ने आवेदन किया, लगभग चार लाख दस हज़ार लोगों ने परीक्षा दी, एक लाख छियालीस हज़ार साठ लोगों ने क्वालिफाई किया और अलग कट ऑफ पर नब्बे और संतानवे के कट ऑफ पर। अब आप सोचिए कि एक दूसरी भर्ती की प्रक्रिया में हम पिछली पूरी हो चुकी किसी भर्ती प्रक्रिया के पदों को कैसे जोड़ सकते हैं। सरकार नियमों के अधीन काम करती है, वो मनमानी तरीके से जैसे जैसे अभ्यर्थी कहें वैसे वैसे हम नहीं कर सकते।
वहीं बेसिक शिक्षा मंत्री और उनके अधिकारियों से बात कर बाहर आए डेलीगेशन से जब हमारे संवाददाता समर्थ श्रीवास्तव ने बातचीत की और जानना चाहा उनकी राय, तो सुनिए उन्होंने क्या कुछ कहा।
शिक्षक भर्ती मामले में आज सात लोगों का डेलीगेशन बेसिक शिक्षा मंत्री सतीश द्विवेदी से मिलने आया। हमारे साथ डेलीगेशन मौजूद है, हाथ में कागजात लिए। बात करेंगे क्या आखिर बातचीत हुई आप लोग की आज डेलीगेशन।
देखिए, माननीय शिक्षा मंत्री जी ने कहा कि अभी तक जो आयोग की रिपोर्ट है हमारे पास उपलब्ध नहीं है।
और आप लोगों से हम क्षमा चाहते हैं और जल्द से जल्द अपने अधिकारी पीआरओ को भेज के उस रिपोर्ट को मंगवा के विद इन फोर डेज शुक्रवार तक, फ्राइडे तक उसको हम सबमिट करा देंगे। और हम लोग उनकी बातों को मान रहे हैं और जैसे एससीईआरटी पे हमारा क्रमिक अनशन चल रहा था यथावत उसी तरीके से चलेगा। हम लोग उस शुक्रवार का इंतज़ार करेंगे जब तक माननीय शिक्षा मंत्री जी हमारी हमारी जो ये आयोग है उस आयोग को रिपोर्ट सौंपें सौंपेंगे और बस हमारी यही मांग है।
नहीं आता है तो क्या करेंगे चार दिन बाद?
नहीं, हमें पूरा विश्वास है कि मंत्री जी हम लोगों के साथ न्याय करेंगे और चार दिन के अंदर उन्होंने कहा है कि जवाब लगा देंगे तो हम लोग तब तक इंतज़ार करते हैं। आयोग में ये लोग जवाब दे दें, उसके बाद हम लोग फिर से मंत्री जी से मिलेंगे, क्या जो भी आगे कर।
उसके बाद नहीं फिर से घेराव करेंगे।
पर जो उसकी बात आप कर रहे थे ओबीसी और एस सी वाला परसेंटेज की जो बात कर रहे थे मंत्री जी तो कह रहे हैं सारे वो, वो सारी फीलिंग सही हुई है।
जी जी। कभी कोई नहीं, ये राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग भारतीय जनता पार्टी द्वारा गठित आयोग है, ऐसा हम लोग वहाँ नहीं बैठे हैं। और मैं आयोग की रिपोर्ट के बिहाफ पे बोल रहा हूँ कि हमारा हनन हुआ है। ऐसा नहीं है कि ये सारी चीज़ें हम अपने से बोल रहे हैं, आयोग की रिपोर्ट है, उस रिपोर्ट के आधार पर मंत्री जी भी उस चीज़ को डिनाई नहीं कर सकते। माननीय राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग एक संवैधानिक संस्था है, संवैधानिक संस्था ने संवैधानिक तरीके से इन इनके सारे अधिकारियों को बुला करके और चीज़ों को एग्जामिन किया है, देन तब रिपोर्ट दिया है। और ये मंत्री जी जानबूझ के डिनाई कर रहे हैं, इनके अधिकारी डिनाई कर रहे हैं, क्योंकि ये लोग इस चीज़ पे कभी नहीं हो पाएंगे।
नहीं तो।